नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां मिचौंग तूफान का असर Bihar में देखने को मिल सकता है। आज राजधानी patna समेत Bihar के 19 जिलों में बारिश को लेकर Alert जारी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से क्या कुछ जानकारी दिया गया तरीके से मिचौंग तूफान का असर Bihar में दिखने वाला है, चलिए हम आपको बताते हैं। मिचौंग तूफान के चलते Bihar भी प्रभावित हुआ है। हालांकि सूबे में इस चक्रवातीय तूफान का प्रभाव उतना मजबूत नहीं दिखा है। patna मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य के दक्षिणी और पश्चिमी भागों के एक दो जगहों पर वर्षा देखने को मिली गई है। जगह पर हल्की वर्षा दर्ज की गई है। राज्य के सबसे कम न्यूनतम तापमान 14.2 डिग्री सेल्सियस मोतिहारी में दर्ज किया गया है। वहीं सबसे अधिकतम तापमान मोतिहारी में ही दर्ज किया गया है, जो 31.2 डिग्री सेल्सियस है। आज यानी कि 6 दिसंबर को राजधानी patna में मौसम विज्ञान केंद्र ने Bihar के कई जिलों में बारिश की आशंकाएं बताई है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी करते हुए बताया है कि 6 दिसंबर को patna, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, अरवल, औरंगाबाद, गया, नालंदा, नवादा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया के एक दो जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। 7 दिसंबर को सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, कटिहार, patna, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, अरवल, औरंगाबाद, गया, नालंदा, नवादा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया के एक दो जगहों पर हल्की बारिश का पूर्वानुमान बताया गया है। Bihar की राजधानी patna समेत कई जिलों में लोगों को गेहूं की बुआई करने में हिचक रहे हैं, क्योंकि अभी भी वैसी ठंड नहीं पड़ी है जैसी गेहूं की रोपनी के दौरान होनी चाहिए। हालांकि कई जिलों में रोपनी हुई है, लेकिन ज्यादातर किसान मौसम के मेहरबान यानी ठंड के बढ़िया आने का इंतजार कर रहे हैं। उधर बारिश के बाद राज्य में हल्की ठंड बढ़ गई है। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक 3 दिन के बाद राज्य का न्यूनतम तापमान 2 से 3 डिग्री लुढ़क सकता है। एक तरफ जहां तमिलनाडु में तूफान के कारण भारी बारिश देखने को मिल रही है, बाढ़ की स्थिति देखने को मिल रही है, जल जमाव चारों तरफ देखने को मिल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ मिचौंग तूफान का असर Bihar में भी होता नजर आ रहा है। Bihar के कई जिलों में बारिश देखने को मिल रही है और आने वाले दिनों में इस बारिश के कारण तापमान लुढ़क सकता है। 2 से 3 डिग्री सेल्सियस तापमान में कमी आ सकती है और ऐसे में लोगों को ठंड से सावधान रहने की जरूरत है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.